अपने काम पे ध्यान देना है तो आपको ये चीज़ ज़रूर याद रखनी चाहिए कि आपको अपने मन को अपना गुलाम समझना चाहिए, अपने मन को अपने बॉडी से अलग समझना चाहिए। आपको अपने मन को तीसरे नंबर पर रखना चाहिए, दूसरे नंबर पर आपके बॉडी को रखना चाहिए, तभी आप अपने काम पे ध्यान दे सकते हैं। देखो, आप कोई काम करने की सोचते हो, आप अभी लेटे हुए हो, फिर आपके मन में ख्याल आया कि मैं कुछ काम करूँ, तो आपका मन बोलेगा कि अभी उठने का मन नहीं है, बाद में करेंगे। ये मन का काम है, ये मन आपको छेड़ता रहता है कि ये बंदा काम करता है कि नहीं करता। मन आपके ऊपर हक अदा करता है और आप मन के गुलाम बन जाते हो, मन की बातों को सुनकर। नहीं, आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए। आपके मन में ख्याल आया चलो मैं आज कुछ काम करूँगा, तो आपको तुरंत उठना चाहिए। आपका मन बोलता है कि नहीं, नहीं उठने, नहीं उठना है अभी, तो आप मन को अंदर ही अंदर गाली दो और उठो। अब मैंने बोला सेकंड नंबर पे आपका शरीर को रखो, तो आपका शरीर भी बोलेगा, ऑटोमेटिक कुछ थकावट सी महसूस होगी आपके शरीर में, क्योंकि आप गुलाम थे इतने दिन तक अपने मन के, तो शरीर में तो थकावट महसूस तो होगी ही। वो थकावट नहीं है, वो आपका मन ला रहा है आपके शरीर में थकावट। तो आपको अपने आप को चांटा मारना है, अपने आप को गाली देना है और उठना है और सीधा वो काम करना है। आपको सुनना भी नहीं है, दो तीन का भी नहीं सुनना है अपने मन और अपने बॉडी की बात को। आप उठो और काम करो। अगर आप पढ़ना चाहते हो, आप जल्दी सुबह उठ के पढ़ना चाहते हो, तो आपके साथ अक्सर क्या होता है मैं बताता हूँ। आप सुबह उठते हो तो आपका मन बोल रहा बोल रहा होता है कि चलो पढ़ते हैं करके, तो ठीक है, सही बात है पढ़ना, लेकिन क्या होता है आपका मन और बोलता है कि रुको थोड़ा और सो लेते हैं, रुको चाय पी लेते हैं, रुको वहाँ से आ जाते हैं फिर पढ़ते हैं। मन आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है और आप बन भी जाते हो। तो जैसे ही आप तुरंत उठे और आप अपने मन की बात सुने कि आपका मन बोल रहा है कि अभी रुको चाय पी लेते हैं फिर पढ़ते हैं, तो आप गए काम से, आप कभी भी नहीं पढ़ पाओगे। आप ट्राई करके देख लेना, या फिर आप अनुभव में जानते भी होंगे इन बातों को जो मैं बता रहा हूँ। तो आपको करना ये है कि आप जैसे ही आप बिस्तर से उठे, वैसे ही आपको बुक पकड़ना है अपनी। कुछ चीज़ नहीं देखना आपको, ना मोबाइल देखना है, ना कोई भी चीज़ नहीं देखना है, आपको सीधा बुक उठानी है और पढ़नी है। भले ही आपको नींद आए, कुछ भी आए, आने दो, आपको बस पढ़ना है, मतलब पढ़ना है। नींद आए तो अपने आँखों में पानी छींटो, लेकिन बस आपको पढ़ना ही है। और ये चीज़ आपको डेली ट्वेंटी वन डेज तक करना है। इक्कीस दिन तक करो। इक्कीस दिन तक आपको तो परेशानी होंगी ही, आपको उठने का मन नहीं करेगा। आपका मन आपका मालिक था तो वो तो बोलेगा ही कि चलो आराम करते हैं। वो आराम को देखता है, मन को इसी रास्ते को देखता है जो आसानी से मिल जाए, वो आसान रास्ते को देखता है। तो आपको 21 दिन तक इसको पलटना है, जो आपका मन आपका मालिक था उसको आपको गुलाम बनाना है। 21 दिन तक आपको उसे सूटी से मारना पड़ेगा। आपको उसका तलवा चाटना नहीं पड़ेगा, आपको उल्टा उसे मारना पड़ेगा। पहले आप तलवा चाटते थे उसका, अब आपको उसे उल्टा मारना है, उसे पीटना है, उसे दबोचना है, बस 21 दिन तक। वैसे ही आपको बॉडी को भी करना है। आपके बॉडी में थकावट महसूस होती है तो अपने बॉडी को लात मारो, अपने गाल को खींच के मारो। आपका बॉडी थकावट महसूस कर रहा है, आपका बॉडी में ऑटोमेटिक नींद आ रहा है बेवजह, आप बुक को पढ़ रहे हो, नींद आ रहा है, तो अपने आँख में पानी चाहिए, तो बस आपको 21 दिन तक करते रहो, क्योंकि 21 दिन के बाद ये सब चीज़ कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब ये सब आपके नौकर बन जाए, बन जाएंगे, ये सब आपके इशारे पे नाचेंगे। आपको जिस टाइम पढ़ने का मन करेगा, जिस टाइम ज़रूरी होगा पढ़ना, आप उसी टाइम पे ही पढ़ोगे। आपको कोई चीज़ आदेश नहीं देना पड़ेगा। आपको 21 दिन तक तो देना पड़ेगा आदेश, अपने मन को, अपने बॉडी को आदेश देना पड़ेगा, और कुछ अपने आप को तड़पाना भी पड़ेगा, तभी आप ये हासिल कर सकते हो। देखो, ये एक चीज़ याद रखना, दुनिया में कोई भी चीज़ बिना स्ट्रगल किए हासिल नहीं होती। बिना स्ट्रगल किए आप कोई भी चीज़ हासिल कभी भी नहीं कर सकते। बस आपको आदत डालनी है उस स्ट्रगलपन का। स्ट्रगल को लाना ही पड़ेगा अपने लाइफ में, तभी आप सक्सेसफुल हो सकते हो। अभी आपके पास बहुत मौके हैं, आप ये कर लो अभी से, आपका ज़िंदगी बदल जाए।